Hello and welcome to TV का पटाखा। दोस्तों, शुरू हो चुकी है नई जंग, ये rishta kya kehlata hai में। जंग है dadisaa और abhira के बीच में। abhira ये साबित कर दिखाएगी कि abhira के जैसा कोई भी नहीं है। जी हाँ, आपको बता दें कि dadisaa ने दे दिया है अक्षय तृतीया के मौके पर सबसे बड़ा चैलेंज, और इस चैलेंज को abhira ने जीत कर दिखाया है, साबित कर दिखाया है कि वो पोदार्स की असली बहू है। क्या हुआ है ऐसा और क्या किया है abhira ने, पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएँगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, आप ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल yeh rishta kya kehlata hai में अब dadisaa ने एक नया चैलेंज कर दिया है। जी हाँ, dadisaa का कहना है अक्षय तृतीया का मौका होता है माँ लक्ष्मी की पूजा का। माँ लक्ष्मी की पूजा तो होगी ही होगी, लेकिन साथ में एक चैलेंज भी होगा जो घर की लक्ष्मियों को यानी कि घर की बहुओं को पूरा करना होगा। और वो चैलेंज ये है कि dadisaa ने घर के अलग-अलग कोने में छुपा दी हैं सोने की गिन्नियां, यानी कि लक्ष्मी जी को। और ऐसे में घर की बहुओं को ढूंढनी होंगी वो गिन्नी। जो बहू सबसे पहले गिन्नियां ढूंढ कर दिखाएगी वो बहू बन जाएगी विजेता, और उससे ये साबित हो जाएगा कि वही बहू है इस पोदार खानदान की सबसे काबिल बहू। अब ऐसे में पहले तो dadisaa ने डिवोर्स पेपर साइन करने को कह दिया, लेकिन यहाँ पर माधव ने बड़ी चाल चल दी और माधव ने कह दिया कि dadisaa पहले आप अपने घर का वो खानदानी कंपटीशन तो करवा लो जिससे ये साबित हो जाता है कि सबसे बेहतरीन बहू कौन सी है। ऐसे में dadisaa ने abhira को भी उस कंपटीशन का हिस्सा बनने दिया। और यहाँ पर आपको बता दें कि ruhi, साथ ही साथ मनीषा चाची, हर कोई गिन्नियां ढूंढ रहा था, लेकिन सबसे पहले सारी की सारी गिन्नियां इकट्ठी की किसी और ने नहीं बल्कि abhira ने। जी हाँ, abhira को मिल गई सबसे पहले गिन्नी। और यहाँ तक कि abhira को ये तक पता था कि आखिरी गिन्नी हमेशा घर की औरत के पल्लू से बंधी होती है। तो बस फिर क्या था, abhira ने dadisaa का पल्लू पकड़ लिया और पल्लू में से उसने गिन्नी निकाल कर दिखा दी, जिसको देखकर dadisaa के भी होश उड़ गए। dadisaa भी हैरान रह गईं और ये कहने पर मजबूर हो गईं कि कहीं ना कहीं ये लड़की है तो बहुत होशियार। दोस्तों, साफ है कि अब abhira पोदार हाउस की फेवरेट बहू बनने वाली है और ये देखकर dadisaa के होश उड़ने वाले हैं और साथ ही साथ लगने वाला है ruhi को सबसे बड़ा झटका, जो कि abhira को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती है। वो तो बस ये चाहती है कि किसी तरीके से इस घर से निकल जाए abhira।
वेल, कितने एक्साइटेड हैं आप इस twist एंड टर्न के लिए? हमें कमेंट्स में आप ज़रूर लिखकर बता दें। और वीडियो को लाइक और शेयर करना आप हमेशा की तरह ना भूलें।